ये है विविद भारती उचाले उनकी यादों के उचाले उनकी यादों के नमस्कार उचाले उनकी यादों के इस करिक्रम में आपके साथ अपनी यादों के उचाले बाद रही हैं जानी माने फिल्म अभिनेत्री शेशी कला तो लीजे सुनिए फिल्म अभिनेत्री शेशी कला से कमल शर्मा के लंबी बाचित पर आधारत इस करिक्रम की पाँच में और अंतिम कड़ी विविद भारती के सभी सुनने वालों को मेरा बहुत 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 प्यार और नमस्का शेशिकला जी देखे ये तो को स्टास की हम बात कर रहा है लेकिन फिल्म सिर्फ अपने आस पास के जो साथ ही कला कर रहा है वहाँ तक सीमित नहीं होते इसमें टेक्निशन्स आते हैं उसमें राइटर्स होते हैं पडिश्र हैं डिरेक्टर्स हैं और जब इन डिरेक्टर्स की बात करता है तो ऐसे में अबी जैसे वी शांतराम साहब का जिक्र चला जो अपने आपने एक इंसिट्यूट वह भी एक अलग संस्थान गुर्दध जी का अलग और ऐसे ही ऐसे एक दो और घराने हैं जिसमें मैं बी आर चोप्रा सहाब की बात करूं या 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 चोप्रा जी की बात करूं जिन्हों ने बहुत सारी फिल्में उनकी शुरू-शुरू की डिरेक्ट भी लेकिन बी जिसकी हिम्मत नहीं करते हैं ऐसे कथानकों के उठाने के लोग उठाने के लोग अई से रहा जिया चाहे और धूल का फूली में ने छोटा साई रॉल की या उसके बाद मुझे गुम्रा में रॉल मिला तो first day मेरा काम था वहाँ पर, scene मुझे बुलाया, माई मुझे बुलाया करते थे, चोपड़ा जी, माई, ये scene है, और इस scene पर मेरी picture पूरे depend करते है, इतनी बड़े responsibility मेरे सर पर, ये बल्देवराजी की ये, बियार, बल्देवराजी जी, और वहाँ क्या होता था, कि हम लोग करते थे ना, दोनों भाई में यूनिटी बहुत थी, तो करते थे, तो फिर कभी यह जी आके बताते थे, कि इसमें ऐसे करो, कभी चोपड़ा जी बताते थे, इसमें ऐसे करो, बहुत सिखने लाए, तो first day में और माला, दोनों का scene, काफी लंबा scene, पता ने आपने गुम्रा देखी है, यानि, मेरा introduction scene है, होती तो ब्लाक मिलर, मगर scene में ऐसे दिखाना था, कि मैं सुनिल जी के बीवी हूँ, एक rehearsal, दो rehearsal, यानि कि आप बिलीव नहीं करोगे, लज तक rehearsal ही होते रहे, माई अप्टेक करें, क्योंकि माला जी को तो ज़्यादा बोलना नहीं था, मुझे आप यकिन नहीं करेंगे, उन दिनों में रॉस्टेक स्टॉक की बहुत तकलीफ थी, तो पच्छीस रिटेक किये मैंने, तो मैंने का चुपला जी अब मेरे सो होता नहीं है, कल करेंगे, माई एक एक ठीक और देक करते हैं, कोशिश करो, 26 टेक ओके, क्लैब, और इतने प्य बस मेरी पिक्चर हिट हो गई, तो ने कमाल का शौट दिया, कैने लगे कि मैंने स्टाफ को बोल के रखा था, कि मेरे आर्टिस्ट को पता नहीं चलना चाहिए, स्टॉक खतम हो रहा है, रोस्टॉक, और कैने लगे तू ही नहीं है, इसके पहले राजेंद्र कुमार कानून में उनका भी यही हाल हुआ था, दारा मुनी के साथ कोई एक सीन था उनका, फिर सुनिल का भी यही हाल हुआ था, माला का भी यही हाल हुआ ना, घवरानी के कोई जरूरत था, ग्रेट, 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 अभी उनका, पूरे यार्जी के यहां भी जा व usesए अन्हा जी रॉल Mmm जी रूल में तीलिए मैं चानिजर लड़की हूँ ार्वाण चैनेजर लड़की वक्त में बात कर रहे हैं, वक्त में मैं Rani का रोल कर रही थी तो जैसे ही मैं सेट पर तयार होके आयें जितने भी आर्टिस्त हैं यह मेरे तरफ देख रहे थे, पूरी मैं Rani लग रही थे, मेरे कपड़े मेरा हैर रेसिंग, मेरा मेक अगरा आर राज कुमार जी मुझे रानी ही बिलाते थे बाद में भी रानी ही बिलाते थे जहां भी मैं मिलूं रानी उठखाड़े होते है तो संब काँ रानी केसे बोलते है कुछ रानी जय класс है तो Christmas Eave था अमने शूटिंग अषिए तो बुले रानी जे ब्लस गोफर कैंडल दीनन, तिक मेरा रोल खतम हो गया, मैंने कहें जाते हैं और जब पिक्चर रिलीस हो थे तो दिली में बता रहे थे बिया चोपला जी केते हैं, मान तो जब आई, थे परोड तॉ में तो पर चुम्स्क्रीन पर तॉ तालिया ही जोग बजाते थे ऐसे लोगों ने मुझे पसंद किया थे वहाँ पर आपको कौन सा बहुत साथा चलेंजिंग लगा और लगा कि यह मुश्किल है लेकिन जिसको करके बहुत तसली मिली आपको आहिस्ता आहिस्ता आपने पता ने पिक्चर बहुत बात की फिल्म है तो यह तो मैं देखता हूं क अपने बलकि 86 सके आपकी फिल्म हो किकि वह बात है ही रहागीर कलकता की पिक्चर है हो ले प्रोडूस की थी पिक्चर एक में तो विश्वजीत थे वही यह ने सेंपज़र मिन बनी तो वहां जब मेरा उसमें तो तीन चारी सीन थे और Vesha का रोल था मेरा वैशा इन्याने के जो नाचने वाली यह वह रहागिर जसमें विश्व जी थे तो वह रोल डिफिकल्ट था मगर चैलेंजिंग रोल था चार एक सीन थे और दो-तिन मेरे गाने थे तो जब एक इंप्वर्टन सीन होता है उसमें कि यह जो लड़का है विश्वजी इस औरत को प्यार करने लगता है तो यह जो औरत है शराम बहुत प्या करती थे तो उन्हें ने कहा रोल की मैं बात कर रहे हूं तो गर पे मेरे आता है बोलत पूरी करोगे, बूलो क्या, तुम मुझसे शादी करोगे, उस औरत की यह इच्छा होती है, कोई मुझसे शादी करे, तो कैने लगा, कि मैं शादी तो नहीं करूँगा, अगर एक माँ बात बताना चाहते हूं, वो घर से भाग के आ हुए होते, कि ते मेरे घर में, मेरी मा की एक फोटो है, पोट्रेट लगा हुआ है, मेरी मा की आखे और तुमारी आखे बहुत मिलती हैं, यह जो अलग-अलग करेक्टर जो प्ले करना, जिनको हमने देखा भी नहीं कई बार ऐसे हैं, कि जो एक ऐसी, जैसे अब वेश्या की बात है, एक ऐसा पेश्या है, जैसे आपने स्क्रीन पे वहिदा जी को भी रुलाया है, अच्छे अच्छो को रुलाया है, आपने, मतलब जो सीनिर थे आसे, आपने, नील कमल में, मैं आपको बता हूँ, यह जो डिरेक्टर, उनका दा, नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, शायद आपको इस से मिनी जाए रहा उनके पास असिस्टंट होते थे, मगर जैसे ही शौट हो जाए, कहते थे वैसे ही खड़े रहो, और स्क्याच बनाते थे, कंचिनिटी के, असिस्टंट तो लिखते हैं ना, यह तो स्क्याच बनाते हैं, यह हाथ ऐसे, यह पैर ऐसे, इतने ग्रेट डारेक्टर, बहुत है जैसे ही उतमदा, आई स्क्रीन पे, उनका बैक और ऑी एड्यर्याइ चाहिए, उतमदा शकर भी नहीं डहें उनकी देखिए, उतमदा, मैंने कहीं इसादमी क्याप और्पलेर इतने है चोटी सी मुलाकाद वयू थी वयन्ति माला थी उसमें विजय भठ की मैं बात कहूँ आप ने अभी बड़ प्यार से वजू कहा वयन्ति माला यह आप उनको प्यार से बुलाया करते हैं ने हमेशा वयन्ति ही कहते हैं अभी मैंने आपको शॉट फाम मगर जब पहली पिक्चर उनके साथ मैंने की थी सितारा उसमें गरीब लड़की का रोल था मेरा तो उनके पास बैठ की कोई बात भी नहीं कर सकता है वो भी किसे से बात नहीं मगर जब मैंने छोटी सी मुलाकात है वो भी के बात भी का रहता है वो पिक्चर उनके साथ मैंने की पत्रानी आप शायद पता नहीं अबटानी है विजेभट ने मुझे बुलाए है तो बात अच्छ एक रोल है बहर अच्छ रोल है बहुत अच्छ रोल है डांसर का और तुम करोगे मैंने का रूर करोंगे तो फिर कहने लगे कि पहले शामा जी करने वाले थे जब उनको पता चला कि वजन ती है डांसर उसमें तो वैसी तुम करना पड़े तो उसने छोड़ लिया कि उसके सामने उनके सामने कौन का डांस करे या मेरे लिए चालेंज था बद जी रहसल शुरू हो गए उन दिनों मे मैं स्टन्ड पिक्चरों में भी काम करती थी सोचल पिक्चर में भी काम करते थे तो हिरालाल मास्टर जी सुबाच कितने बज़े चाहर या पांच बज़े आ जाती थी मेरे घर पे मुझे लेके प्रकास चुडियो वहां पे नौ बज़े तक रहसल करना फिर मैं दस तिन मेरे रहसल होते रहे जब मैंने डांस किया वजन तीजे ने भी बहुत तारिफ के मेरे बहुत तारिफ के इसके पीछे आपके सब कॉंशिस का वो कलाकार तो नहीं था जिसने पहली बार अपनी एक छोटी सी गलती सी रोल को दिया था वो तो होगा ही ना था तभी तो मैंने मराठी बोलना छोड़ दिया और आप इस जिद पे भी आ रहे हैं जिद पे आ रहे हैं चालेंज नहीं नहीं मतलब अभी खुबसरत की बात करते हैं खुबसरत पिक्चर की रिशिदा आये मेरे पास करें के शौशी जैसे उनके बोलने कठांगे एक रोल है करेगे करेंगे दादा बोले के रेखा कि साथ डांस करना है कर सकोगे मैंने का दादा अगर आप मुझे टाइम देंगे तो मैं जरूर करूंगे रहसल के लिए आठ दिन दूंगा तुमको मैंने ठीक है फिर आये घर पे शौशी मैं तीन दीने दे सकता हूँ और नही तो मैं तो जैसे गोपी जी बात कर देखने के लिए तो जैसे गोपी जी बात कर देखने के लिए चाल रहे है लड़कियों के दर है पुरानी आश्मती जरह करके दिखा दे देखा दे मैंने डांस करके देखा रहे हैं ऐसे हो गए फिर आम निगुआ उसमें डांस दोना नहीं है जिद्धी जिद्धी कहना चाहिए इसको मगर अच्छे कामों में बुरे कामों में नहीं आपको कभी कोई ऐसा एक्स्पिरिंचिस में कहीं गई है और पॉब्लिक ने आपको बहु कि अपने हिंदुस्तान में जितने भी जर्नलिस्ट आवाड्स सारे मुझे मिले हैं तो शाइथ आवाड्स के लिए गई थी तो कुछ हमारे पहचान के लोग रहते थे तो उनने लंच के लिए बुलाया तो मैं उनके गारी में बैठी गारी में बैठी तो एक फैन ने मेरा आग्जान प्राइब तो रहते हैं कि यह जाने हिंगा पंद्रह मिनज बीस मिनित प्ला हिंग उत्रो बात करूं तो मैं रहते हैं डिली के लिए गए तो इतने बड़े पथर लोग ने बहारें में बोली है अगर कहीं कुछ लग जानों फिर क्या होता है लेकिन वही न खलनायक के लिसान में डबना ये कि यही उसके लिए कॉम्प्लिमेंट है अभी भी लोग यहीं समझते हैं कि मैं रियल लाइफ में ऐसी हूँ अब मैं क्या करूं बोलिए नायक नायका उनको भूल मिलते हैं और खलनायक उनको पत्थर मिलते हैं लेकिन दोनों के लिए अगर उसकी बात करें तो परिभाशा इनाम की अलग-अलग हो जाती है क्योंकि जितनी नफरत जनता से मिलती इसका मत्तब है आपने बहुत ही बेहतरीन काम किया है लेकिन इसके अलावा भी हम चाहते हैं कभी-कभी समाज की तरफ से शासन की तरफ से हमें रिकनिशन मिले है महाराश्य कावर्मेंट ने दो बार मुझे ऑनेर किया है पिछले साल महाराश सरकार ने मुझे ऑनेर किया है पदमिश्री दिया है फाल के आवार्ड मिला है आपके दौर में म्यूजिक का एक बहुती अलग मिज़ाज हुआ करता था उसको मिस करती हैं बहुत मिस करती हूँ क्योंकि आज के दौर में देखे आज के पिच्चरे जो ना आज के यंग्स्टर्स आज के जो लोग हैं आपको याड है, आपको मन करेगा, बार बार सुनने के लिए मन करेगा, जैसे लता जी के गाने हैं, आशा जी के हैं, गेता रोई के हैं, इनको थाम भूलने हैं ऐसी मेल सिंगर उस समाने की हाँ जी तलर महँध बहुत जब भी जब वो रेडियो पे गाते थें तो मैं हमेशा उनके रेडियो पे गाने सुनुन आपको आज के किन कलाकारों काम बहुत अच्छा लगता है देखिए अमी जी अमीता बच्चन उनकी मैंने पिक्चर ब्लाग देखी मेरे का ये रोल तो कोई भी नहीं कर सकता है वही कर सकते है और जो यंग्स्ट्रेस है शारु खान अच्छा और अमीर खान उसके बाद अपन परने राजेश खना जी के जयो जमाई है क्या नाम है उड़ी अकशे ज़ी क्या कॉमडी करते हैं सल्मान खान यह लड़का ये बहुत ही कंमान का काम सह है अनिल कापूर अनिल जी हाँ और जिसना शारुफ जी है दो तिन पिक्चरों में उना किया उनके साथ काम किया, खुँछ मिलने आया, इतने बड़े स्टार, मिलने आया इतना रिस्पेक्टि दिया, और मैं जितने भे हमारे आर्टिस्त हैं, तो वहां यंग्स्टर्स जो है, बेटे और इंट और लात वेखां रेंस से रहा हमेश्या हमेश्या हम बिटा आप काम करते हैं वल्वे वह दो बंदे काम किया था बाड़ यह जए हुना काम All जो है भी जोना के रहा हास्थ रहे पिक्चर थी यह नहीं ने एक रोल किया था पटे सहाँ कि थी भाई पटिल का रोल जो उनने किया था मैं तो भूली नहीं सकती यह दो रोल और आजकोल तो बहुत ही अच्छा कॉमेडी कर रहे हैं इसमें तो कोई जवाबी नहीं है उनका वह तो एक डॉक्ड्रामा जैसा था और लेकिन एक बात यहां और मैं पूछना चाहता हूं जैसे ओपनली तो हम जाते हैं किसी फंक्शन में बहुत सा लोगों से मिलते हैं मिलिये फिल्मे देखती है आपने फिल्मों का जिक्र क्या कि अभी तो देख लेती है लेकिन अपने मैंने नहीं देखी पिक्चरे मैं बहुता होगा प्रीमेर पर मैं कभी नहीं जाती थी तो पिक्चर फ्लॉप हो जाएगी जाते भी थे आप लोग तो कैसे नहीं बहुत लोग बहुत पसंद करते थे मेरा काम खास करके कुछ कुछ पार्टियों में मुझे जाना पड़ता अगर अपने घर से खाकर मैं जाती थी मेरी अम्मा कभी भीजते नहीं थी ऐसे क्योंकि मैं तो ड्रिंक नहीं करती स्मोक नहीं करती और लेट नाइट वैसे भी मुझे पसंद नहीं तो यह एक बड़ी अजीब सी बात है कि ज्यादा तर जितने भी नेगटिव रोल करने व जाठियों में तो आप यकिन नहीं करेंगे कि एव्ज विकली उन दिनों में बहुत आते थी वन अब बेस्ट लेडी मेरा नाम आता था ड्रेस्ट लेडी तो मैं जब जाती थी तो मेरी आदत थी कि क्या औरतों की बीच में बैठ के बात करने उनकी बाते तो जूरी है बस अब हमारे हस्बन गया अब पता नहीं अब क्या होने वाला देखे भाशाओं के बारे में जब मैं अंग्रेजी सीख रही थी तो मेरे फ्रेंड जिनकी साथ मेने सत्यवान सावीतरी में में काम किया तो उनसे मैं अंग्रेजी सीखती थी हाला कि मैं हाई स्कूल से ही नि तो तुमको डरने के कोई ज़रूरत नहीं है, you speak, गलाती होती है, ठीक होने तो ना, उसमें क्या है, तो उनने एक मुझे मजबूती थी, आच्छा, personality के बारे में, कि भे, कि किसी को यह नहीं लगना चाहिए, कि यह औरत पड़े लिखी नहीं है, यह दुनिया की बाते नहीं जानते, जो मेरे friend circle थे न, they were all highly educated people, high society के लोग थे, कुछ इश्वर की तरफ ध्यान देने वाले भी लोग थे, इन लोगों के साथ मेरा बैठना उठना, और मेरे पिताजी भी ऐसे ही थे, मेरे पिताजी बिल्कुल educated नहीं थे, मगर उनका उठना बैठना जो था, सब पढ़ या उनके बातों से यह नहीं लगता थे, कि उनको कुछ आता नहीं है, well informed थे, तो वही मुझे भी आदत, आज जहां पर आप हैं, उसके पीछे कभी एक बहुत अंधेरी सड़क भी थी, उसके आद वो रोश्णी से भी भर गई, वहा सूरज भी चमका, कभी गहरा तुफान भी था, अब कैसा लगता है उस सब जब बुड़के देखती है, कुछ डर वाल, कुछ नहीं लगता है, कुछ नहीं लगता है, जो यह सब मुझे, Mother Teresa ने सिखाया, जो problem आते हैं, उसको face करो, तुमारे पीछे हम लोग हैं, यह कोई जरूरी नहीं कि सभी मेरे लिए अच्छ यह फिल्म इंडस्ट्री के बारे में जो खबरे जाती थी, यह उनको लेकर के थे, कि माता पिता बहुत सा दिख रहते थे, कि नहीं, जबकि एक करफ़, समाज भी है उसमें, मैं आपको बता हूँ, कि हमारी इंडस्ट्री बुरी नहीं है, यह आपे डिपन करता है, कि आप कैसे रहते हो, आप कितना आगे बढ़ते हो, आप उंगली पकड़ा होगे, तो कहीं हाथ पकड़ने की कुशिश करेगा, मैं इंडस्ट्री को कभी मैं बुरा नहीं कहूंगी, और मर्दों को तो बिल्कुल नहीं कहूंगी, अगर आप जबरदस्टी उनके उपर गिरेंगे तो कोई भी आदमी फारदा उसका उठाएगा, हमारी इंडस्ट्री वाले क्यों बाहर वाले उसका फारदा हो, यह आप पर निर्भर है, आप कैसे रहते है, आप का बहुते हैं, आप कितना फॉरवल्ट बढ़ते हैं, उसकी उपर है, मेरे साथ तो कोई ऐसा experience होआ नहीं, इस प्रोग्राम के जरीए आपकी धेरों बाते सुनें, उन से क्या कहना चाहेंगे, पास को भूल रहे हैं, वो तो क्या राक है, उस राक को हम लेके क्या करेंगे, भगवान को याद कीजिए, अगर हो सकें, तो गरीब लोगों की सेवा कीजिए, और यंग्स्टर्स के लिए म आपके पास हैं, और किसी का बुरा मत सचो, अगर हो सकें, अगर तुम कर सकते हैं, तो अच्छा करो, कम से कम बुरा तो ना करो किसी का, वैस और क्या है? तो आज आपने भी बहुत प्यार से हमारे लिए वक्त निकाला, बहुत लबी बात हुई, और बहुत-बहुत धन्यवाद, हालनकि धन्यवाद शब्द बहुत छोटा है, इस बहुत ही कीमती और बहुत बीश कीमती अमूली बादचीत के लिए, आपके इतने मीठे और शुक्रियादा करती हूँ क्या आपने मुझे इतने प्यार से बुलाया Thank you very much and God bless you all जरूर सुनिएगा कारिक्रम उजाले उनकी यादों के उजाले उनकी यादों के